Hello and welcome back to my YouTube channel, hope are all doing well. तो देखो आज हम Polity के कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम 12 वीडियोस यानी कि 12 वीडियोस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हमने सिर्फ और सिर्फ Polity के क्वेश्चंस को डिस्कस करके रखा हुआ है। तो अगर आपने वो वाली वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ पर Polity questions करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक को क्लिक करके आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। बाकी आज हम पार्ट नंबर 13 को डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चंस को हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। क्वेश्चन नंबर हमारा 126 है, first country to make constitution is. तो किस देश ने प्रथम संविधान बनाया था? तो किस देश ने बनाया था? ये बनाया था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने। सो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता था कि यूएसए ने अपना जो संविधान है वह कब बनाया था? तो ट्वेंटी फर्स्ट जून 1788 को जो है तो इसने अपना पहला संविधान बनाया था। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे लंबा और लिखित संविधान किस देश का है, तो वो है हमारे इंडिया का। अब देखो संविधान से रिलेटेड तीन क्वेश्चन से पूछे जाते हैं जिनमें आपको अक्सर कंफ्यूज किया जाता है, वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो देखो पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946, 1946 को। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि संविधान सभा के अंतिम रूप से संविधान को कब पारित यानी कि अडॉप्ट किया गया था? तो अडॉप्ट इसको किया गया 26 नवंबर 1949, 1949 को। फिर आपसे तीसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारतीय संविधान किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ था यानी कि इम्प्लीमेंट हुआ था? तो वो हुआ था 26 जनवरी 1950 को। तो ये तीनों के तीनों डेट्स आपको बिल्कुल नोट रखनी है। यहाँ पर आपको डेफिनेटली एग्जाम में कंफ्यूज किया जाता है, ओके। तो ये आपको बिल्कुल नोट रखने हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 127 है। बाकी गाइस अभी तक अगर आपने हमको telegram और Instagram पे फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर जाकर के फॉलो कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी लिंक कई बार चलता नहीं तो आपको सिंपली telegram पर जाना है और at the rate Letsprepare2 search करना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। उसी प्रकार आपको Instagram पे Letsprepare2together सर्च करना है। क्वेश्चन नंबर हमारा 127 है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन is, तो भारतीय संविधान है। अब देखो भारतीय संविधान ना तो फेडरल है ना ही यूनिटरी है, यानी कि यह क्या है? तो यह एक क्वासी फेडरल यानी कि अर्ध संघीय है। सो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन देखो डायरेक्ट इसी तरह से पूछा जाता है, तो ये आपको बिल्कुल यहाँ से नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर हमारा 128 है, तो total number of language in eighth schedule of Indian constitution are, तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाओं की कुल संख्या कितनी है? तो देखो भाषाओं की कुल संख्या कितनी है, तो वो है 22। सो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है कि जो मूल संविधान था, हमारा जो मूल संविधान था, तो उसमें कितनी भाषाओं का उल्लेख किया गया था? तो मूल संविधान में भाषाएं कितनी थी? तो वो थी 14 भाषाएं। कितनी थी? 14। फिर 14 को बढ़ा करके कितनी हो गई? तो वो हो गई है आज के समय में 22। अब वो किस किस तरह से हुई है वो आपको पता होना चाहिए। देखो ट्वेंटी फर्स्ट यानी कि इक्कीसवां संविधान संशोधन किया गया था 1967 में, उसमें जो है तो सिंधी भाषा को जोड़ा गया था, यानी कि एक भाषा को जोड़ा गया था। उसके बाद जाकर के इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, उसमें जो है तो कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ा गया, यानी कि टोटल 3 भाषाओं को जोड़ा गया। उसके बाद जाकर के बानवे संविधान संशोधन हुआ और उसमें जो है तो कितनी भाषाओं को जोड़ा गया? चार भाषाओं को जोड़ा गया। वो चार भाषाएँ कौन कौन सी है? बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। तो टोटल कितनी हो गई? तो चौदह के बाद जो है तो टोटल आप कर लो यहाँ पर चार तीन सात और एक आठ, तो चौदह और आठ कितनी हो गई? तो आज के समय में ट्वेंटी टू हैं। तो यहाँ से आपको ये सारे के सारे पॉइंट्स नोट रखने हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा वन ट्वेंटी नाइन है। Which of the following writ can be issued only against a government official? तो निम्न में से कौन सा आदेश सरकारी अधिकारी के खिलाफ ही जारी किया जाता है? तो देखो सरकारी अधिकारी के खिलाफ कौन सी रिट जारी की जाती है? तो वो जारी की जाती है मैंडमस यानी कि परमादेश। सो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ से आपको क्या नोट रखना है। देखो ये जो भारतीय संविधान है इसमें टोटल कितनी रिट्स का उल्लेख किया गया है? तो टोटल पाँच रिट्स का इसमें उल्लेख किया गया है। वो पाँच कौन कौन सी है? देखो चार तो है तो ऑप्शन में ही बता दी गई है। ऑप्शन ए में देखो habeas corpus, option B mandamus, option C prohibition, option C D certiorari. और एक और है वह कौन सी है? तो वो है कोवरंटो यानी कि अधिकार परीक्षा, कोवरंटो अधिकार परीक्षा। तो ये पांचों की पांचों रिट्स भी आपको नोट रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा वन थर्टी है। What is the retirement age of the president? तो राष्ट्रपति की निवृत्ति व्यय क्या है? तो देखो राष्ट्रपति की रिटायरमेंट एज जो है तो नहीं, इसकी कोई भी एज लिमिट नहीं है। सो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो राष्ट्रपति के बारे में जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। देखो सबसे पहले आपसे पूछा जाता है कि राष्ट्रपति का उल्लेख भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 52 में है। फिर आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग प्रक्रिया की चर्चा किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 61 में है। तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति का वर्णन किस आर्टिकल में है? तो क्षमादान की शक्ति का वर्णन आर्टिकल 72 में है। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि संविधान ये जो राष्ट्रपति है तो राष्ट्रपति की वीटो पावर्स का उल्लेख किसमें है? तो वीटो पावर्स का उल्लेख भारतीय संविधान के आर्टिकल 111 में है। और उसके बाद आपसे लास्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति का वर्णन किस आर्टिकल में है? तो अध्यादेश जारी करने की शक्ति का वर्णन आर्टिकल 123 यानी कि 123 में है। तो ये सारे के सारे आर्टिकल आपको नोट रखने हैं। यहाँ से ही सिर्फ क्वेश्चंस राष्ट्रपति के बारे में पूछे जाते हैं। अच्छा, यहाँ से आप एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट्स करके बता दो कि जो उपराष्ट्रपति है तो उपराष्ट्रपति की चर्चा भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। क्वेश्चन नंबर हमारा 131 है। The attorney general of India has the power to appear in. तो भारत के अटॉर्नी जनरल को में दृश्यमान होने की सत्ता है। तो देखो भारत का अटॉर्नी जनरल होता है उसको भारत के किसी भी न्यायालय में दृश्यमान होने की सत्ता है। सो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अटॉर्नी जनरल से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहला और सबसे बेसिक सा क्वेश्चन पूछा जाता है कि अटॉर्नी जनरल का उल्लेख यानी कि महान्यायवादी का उल्लेख भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 76 में है। ये आपको पॉइंट नोट रखना है। और ये जो महान्यायवादी है यानी कि अटॉर्नी जनरल है, इसी को क्या कहा जाता है? इसी को भारत का प्रथम विधि अधिकारी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का प्रथम विधि अधिकारी। तो ये दो पॉइंट आपको यहाँ से नोट रखने हैं। और हाँ, ये तो हमने बात कर ली भारत के अटॉर्नी जनरल यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की। अगर स्टेट की बात आएगी तो स्टेट में कौन होता है? वो होता है advocate general of the state यानी कि राज्य का महाधिवक्ता। तो राज्य के महाधिवक्ता की चर्चा किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 165 यानी कि एक सौ पैंसठ में की गई है। तो ये भी आपको पॉइंट नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर 132 की बात करें, राज्यसभा इज़ डिजॉल्व्ड, तो राज्यसभा कब विलीन की जाती है? अब देखो राज्यसभा को कभी भी विलीन नहीं किया जाता, सो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राज्यसभा के बारे में दो तीन पॉइंट्स आपको नोट रखने हैं। पहले तो राज्यसभा की चर्चा किस आर्टिकल में की गई है? तो आर्टिकल 80 में राज्यसभा की चर्चा की गई है। दूसरा क्वेश्चन, राज्यसभा में जो सदस्य होते हैं तो राज्यसभा में सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, कितने वर्ष का होता है? तो छः वर्ष का होता है। अब यहाँ पर हमने राज्यसभा की बात कर ली, तो थोड़ा थोड़ा लोकसभा की भी अगर बात कर ली जाए तो लोकसभा की चर्चा किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 81 में लोकसभा की चर्चा है। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको यहाँ से नोट रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 133 की बात करें, how many legislative assemblies seats are in Delhi? तो दिल्ली में कितनी विधानसभा की बैठकें हैं? तो दिल्ली में है सेवेंटी। सो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इन सेवेंटी में से सिक्सटी टू जो है तो आम आदमी पार्टी की हैं, बाकी जो आठ बच गई वो किसकी हैं? तो वो हैं या तो आप अपोजिशन कह सकते हो और या तो आप बीजेपी कह सकते हो, तो वो आठ इनकी हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा वन थर्टी फोर है। और हाँ, यहीं पर आपको नोट भी रखना है कि जो Himachal Pradesh है तो Himachal Pradesh में विधानसभा की सीटें कितनी हैं? तो वो हैं सिक्सटी एट। ये आपको पॉइंट नोट रखना है। अगला क्वेश्चन, जज of the Supreme Court and High Court can be removed by, तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीश को कैसे हटाया जा सकता है? तो किस तरह से हटाया जा सकता है? तो ये राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। सो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो क्वेश्चन को किस तरह से घुमा करके पूछा जाता है। कुछ एक स्टूडेंट्स कहेंगे कि सर ऑप्शन बी यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा। अब देखो ऑप्शन बी कैसे करेक्ट होता है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीश को हटाने के लिए महाभियोग, महाभियोग कहाँ पर लगाया जाता है? तो महाभियोग कहाँ पर लगाया जाता है? तो वो लगाया जाता है संसद में। अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाना था। तो संसद जो है तो महाभियोग लगाता है और उसको हटाने का काम फिर कौन करता है? तो वो करता है राष्ट्रपति। ओके, तो ये आपको पॉइंट्स यहाँ पर नोट रखने हैं। अच्छा, यहाँ पर आपसे देखो क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से। देखो सुप्रीम कोर्ट से क्वेश्चन पूछा जा रहा है आजकल कि सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या को कौन निर्धारित करता है? तो कौन करता है? तो वो करता है संसद। फिर आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो हाई कोर्ट है तो हाई कोर्ट में जजों की संख्या को कौन निर्धारित करता है? तो हाई कोर्ट में करता है राष्ट्रपति। इन दो पॉइंट्स में आपको कंफ्यूज किया जाता है, तो ये आपको बिल्कुल नोट रखने हैं। अच्छा, यहाँ से भी आप एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट्स करके बता दो कि जो सुप्रीम कोर्ट है और हाई कोर्ट है तो सुप्रीम कोर्ट की चर्चा भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है और हाई कोर्ट की चर्चा भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। तो देखो गाइस, ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में हमें इंस्टा और टेलीग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care.